जय माता दी दोस्तों। साथियों, कल से नवरात्रि का पावन पर्व शुरू हो रहा है। आज के इस वीडियो में नवरात्रि से संबंधित सभी जानकारियां मैं प्रदान करूंगा। नवरात्रि में कैसे देवी की आराधना करें, किस तरीके से कलश स्थापना करें, कौन सा शुभ मुहूर्त है कलश स्थापना का, किस तरीके से अखंड ज्योति आप जलाए, ये सभी विधियां आपको बताएंगे इस वीडियो में। बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। आइए देखते हैं। Navratri 2020। साथियों, कल से यानी कि 17 अक्टूबर से नवरात्रि शुरू हो रही है। नवरात्रि में 9 दिनों तक माँ दुर्गा की अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। कल नवरात्रि का पहला दिन रहेगा। हिंदू धर्म में इन 9 दिनों का बहुत अधिक महत्व होता है। नवरात्रि के दौरान देवी के 9 रूपों की पूजा की जाती है। प्रत्येक दिन अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। दोस्तों, इस दौरान 9 रूपों की आराधना जब की जाती है तो जो शक्तियां हैं देवी की और सिद्धियां, वो जो भक्तगण हैं उनको प्राप्त होती है। मान्यता यह है कि इन 9 दिनों में देवी इतनी अधिक प्रसन्न होती है कि अपनों भक्तों को उनकी इच्छा के अनुसार फल देती है, मनोकामनाएं पूरी करती है और घर परिवार में शुभता लाती है। आइए जानते हैं नवरात्रि पूजा विधि, शुभ मुहूर्त, कलश स्थापना की विधि समेत पूजा से जुड़ी पूरी जानकारी। साथियों, नवरात्रि के हर दिन का खास महत्व है। नवरात्रि का हर दिन माँ दुर्गा को समर्पित है। नवरात्रि के 9 दिनों तक दुर्गा माँ के अलग-अलग 9 रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्रि के अंतिम दिन को महानवमी कहा जाता है और इस दिन कन्या पूजन किया जाता है। आइए जानते हैं कि नवरात्रि में किस दिन माता के किस स्वरूप को पूजा जाएगा। साथियों, नवरात्रि दिन एक प्रतिपदा 17 अक्टूबर शनिवार माँ शैलपुत्री की पूजा की जाएगी। नवरात्रि दिन 2, इस दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी 18 अक्टूबर रविवार को। नवरात्रि दिन 3 तृतीया 19 अक्टूबर सोमवार को माँ चंद्रघटा की पूजा की जाएगी। नवरात्रि दिन 4 चतुर्थी को 20 अक्टूबर मंगलवार को माँ कुष्मांडा की पूजा की जाएगी।
नवरात्रि दिन पाँच पंचमी को 21 अक्टूबर बुधवार को माँ स्कंद माता की पूजा की जाएगी। नवरात्रि दिन छः षष्ठमी 22 अक्टूबर गुरुवार को माँ कात्यायनी की पूजा की जाएगी। नवरात्रि दिन सात सप्तमी को यानी कि 23 अक्टूबर शुक्रवार को माँ कालरात्रि की पूजा की जाएगी। दिन आठ अष्टमी को 24 अक्टूबर शनिवार को माँ महागौरी महाअष्टमी जिसे कहा जाएगा और महानवमी पूजा की जाएगी। दिन नौ नौमी 25 अक्टूबर को माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाएगी और दशमी के दिन यानी कि 26 अक्टूबर सोमवार को दुर्गा विसर्जन और दशहरा का जो त्यौहार है वो मनाया जाएगा। साथियों, अब समझते हैं दुर्गा पूजा के लिए क्या आवश्यक सामग्री है नवरात्रि के लिए। साथियों, आपको जरूरत पड़ेगी श्री दुर्गा की प्रतिमा या चित्र की, सिंदूर, केसर, कपूर, धूप, वस्त्र, दर्पण, कंघी, कंगन चूड़ी, सुगंधित तेल, बंदनवार, आम के पत्तों का पुष्प, दुर्वा, मेहंदी, बिंदी, सुपारी साबुत, हल्दी की गांठ और पिसी हुई हल्दी, पटरा, आसन, चौकी, रोली, मौली, पुष्पहार, बेलपत्र, कमलगट्टा, दीपक, दीपबत्ती, नैवेद्य, मधु, शक्कर, पंचमेवा, जायफल, जावित्री, नारियल, आसन, रेत, मिट्टी, पान, लौंग, इलायची, कलश मिट्टी या पीतल का हवन सामग्री, पूजन के लिए थाली, श्वेत वस्त्र, दूध, दही, ऋतुफल, सरसों सफ़ेद और पीली, गंगा जल और नवग्रह पूजन के लिए सभी रंग के फूल भी आवश्यक रखें। अब हम जानेंगे साथियों कलश के बारे में। पुराणों में कलश को सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य और मंगल कामनाओं का प्रतीक माना गया है। मान्यता है कि कलश में सभी ग्रह, नक्षत्रों एवं तीर्थों का निवास होता है। इसके अलावा ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र सभी नदियों, सागरों, सरोवरों एवं 33 कोटि देवी देवता कलश में विराजते हैं। इसलिए पूजा करते समय माता की प्रतिमा या कलश की स्थापना इसी दिशा में करनी चाहिए। कलश स्थापना की तिथि और शुभ मुहूर्त 17 अक्टूबर 2020 को सुबह छह बजकर तेईस मिनट से दस बजकर बारह मिनट तक है, यानी कुल अवधि तीन घंटे उनचास मिनट की रहेगी। अब हम जानेंगे कि यह कलश स्थापना कैसे करें।
साथियों, नवरात्रि के पहले दिन यानी कि प्रतिपदा को सुबह सुबह स्नान कर ले। मंदिर की साफ सफाई करने के बाद सबसे पहले गणेश जी का नाम ले और फिर माँ दुर्गा के नाम से अखंड ज्योति जलाए और कलश स्थापना के लिए मिट्टी के पात्र में मिट्टी डालकर उसमें जौ के बीज बोए। अब एक तांबे के लोटे पर रोली से स्वास्तिक बनाए। लोटे के ऊपर हिस्से में मौली बांधे, ऊपरी हिस्से में। अब इस लोटे में पानी भरकर उसमें कुछ बूंदे गंगा जल की मिलाए। फिर उसमें सवा रुपया दूब, सुपारी, इत्र और अक्षत डाले। इसके बाद कलश में अशोक या आम के पांच पत्ते लगाए। अब एक नारियल को लाल कपड़े से लपेटकर उसमें मौली से बांध दे। फिर नारियल को कलश के ऊपर रख दे। अब इस कलश को मिट्टी के उस पात्र के बी, ठीक बीचों बीच रख दे जिसमें आपने जौ बोए हैं। कलश स्थापना के साथ ही नवरात्रि के नौ व्रतों को रखने का संकल्प लिया जाता है। आप चाहें तो कलश स्थापना के साथ ही माता के नाम की अखंड ज्योति भी जलाए। बंधनवार। वैदिक काल से ही किसी भी शुभ कार्य या पूजा अनुष्ठान के दौरान घर के प्रवेश द्वार पर आम या अशोक के ताजे हरे पत्तों की बंधनवार लगाई जाती है। ऐसा करने के पीछे मान्यता यह है कि इससे घर में नकारात्मक या बुरी शक्तियां प्रवेश नहीं करती। माना जाता है कि देवी पूजा के प्रथम दिन देवी के साथ तामसिक शक्तियां भी होती है। देवी घर में प्रवेश करती है, पर बंधनवार लगी होने के कारण तामसिक शक्तियां या बुरी शक्तियां घर के बाहर ही रहती हैं। तो बंधनवार का भी उपयोग आप अवश्य करें। दीपक, अग्नि ईश्वर का ही रूप है। दुर्गा माँ की पूजा में शुद्ध देसी घी का अखंड दीप जलाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, नकारात्मक ऊर्जाएं समाप्त होती है एवं इससे आसपास का वातावरण शुद्ध हो जाता है। अखंड दीप को पूजा स्थल के आग्नेय यानी दक्षिण पूर्व में रखना शुभ होता है, क्योंकि यह दिशा अग्नि तत्व का प्रतिनिधित्व करती है। आग्नेय कोण में अखंड ज्योति या दीपक रखने से शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है तथा घर में सुख और समृद्धि का निवास होता है। नवरात्रि में व्रत का पूरा सामान मंगा ले। अगर आप नवरात्रि में व्रत रख रहे हैं तो जानिए क्या-क्या सामान आप मंगा सकते हैं।
नवरात्रि व्रत की सामग्री आज ही मंगा लें। अगर आप नवरात्रि के व्रत रखने जा रहे हैं तो घट स्थापना में प्रयोग होने वाली पूजा सामग्री को भी अभी मंगा लें। व्रत के लिए कुट्टू का आटा, समारी के चावल, सिंघाड़े का आटा, साबूदाना, सेंधा नमक, फल, आलू, मेवे, मूंगफली आदि सामग्री भी ले आएं। तो साथियों, आज नवरात्रि के लिए जो भी तैयारियां हैं आप संपूर्ण कर लीजिए। कल से अगर आप कलश स्थापना और अखंड ज्योति जलाने वाले हैं तो उसकी भी पूर्ण तैयारी पूरा पूरा कर लीजिए। घर में साफ सफाई करके किसी भी तरीके की बुरी शक्तियों को प्रवेश न होने दे। बड़े ही सात्विक मन से कल संकल्प लेते हुए कलश स्थापना के साथ ये नवरात्रि के त्यौहार की शुरुआत करिए। साथियों, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको नवरात्रि से संबंधित सभी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। जो भी हमारे साथी चैनल से नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करेंगे। धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय माता दी।